जय हिंद। Abhyas online class की इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रिजनिंग का हम लोग तैयारी कर रहे थे जिसमें दिशा संबंधी क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर रहे थे। तो उस वीडियो में पहले पार्ट में मैंने उसके फार्मूला को बताया था और कुछ क्वेश्चन को सॉल्व किए थे। तो इस वीडियो में दोस्तों फिर से प्रैक्टिस करने वाले हैं, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए और जो स्टूडेंट नए हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसको भी ज़रूर ऑन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और क्वेश्चन को प्रैक्टिस करते हैं। तो चलिए दोस्तों पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला प्रश्न दिया हुआ है, निम्नलिखित में से क्रम में घूमते रहने के बाद सत्येंद्र अपनी यात्रा उसी दिशा में मुंह में करके समाप्त करेगा जहां से उसने शुरू की थी। तो दोस्तों यहाँ पास जो है ऑप्शन देख के हमको समझ कर लगाना है कौन सा ऑप्शन सही है कि देखिए जो सत्येंद्र है वो क्या कर रहा है, जिस दिशा में जा करके अपना मुँह करके स्टार्ट कर रहा है अपना जो यात्रा है, और अंत में दोस्तों उसी दिशा में क्या होता है उसकी जो यात्रा है वो समाप्त होती है। तो कौन सा ऑप्शन जो है सेटिस्फाई हो रहा है उसको देखते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग जो है दोस्तों चलिए पहला ऑप्शन को लेते हैं और अब हमको क्या करते हैं उसको इधर उधर ले जाने की कोशिश करते हैं ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है दोस्तों जिसमें से हम लोग मान लेते हैं यहाँ पास सत्येंद्र यहाँ पास खड़ा है और अपना जो मुंह है जो है कहाँ करके रखा है दोस्तों, उत्तर दिशा में करके रखे हैं, ठीक है। आप कोई भी दिशा मान सकते हो लेकिन लास्ट में उत्तर दिशा ही आना चाहिए। अगर आप उत्तर ले रहे हो तो उत्तर ही आना चाहिए, दक्षिण ले रहे हो तो दक्षिण ही आना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पास ले रहा हूँ दोस्तों उत्तर दिशा में, तो क्या हो रहा है यहाँ पास पहले क्या करता है वो दाएँ चलता है, तो चलिए उसको दाएँ ले जाते हैं। दाएं के बाद क्या हो रहा है दोस्तों, फिर से दाएं, तो यहाँ पास के इसके लिए फिर से दाएं ये हो जाएगा। फिर क्या बोल रहा है, फिर बाएं जाता है, तो दोस्तों इसके लिए है दोस्तों क्या हो जाएगा, बाएं इधर हो जाएगा। फिर बाएं बोल रहा है तो क्या हो जाएगा, ये बाएं हो जाएगा। अब इसके फिर इसके बाद दाएं जाता है तो ये दाएं हो गया, उसके बाद फिर से दाएं जाता है तो ये दाएं हो गया। तो दोस्तों इसकी जो दिशा है, चेहरे की दिशा कहाँ आ गई थी दोस्तों, हम लोग उत्तर को माने थे और इसमें उसकी जो चेहरे की दिशा वो कहाँ आ गई, दक्षिण में आ गई। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, ये ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में ये बोला गया है कि उसी दिशा में होनी चाहिए यात्रा के अंतिम दौरान, ठीक है। तो पहला ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, गलत हो जाएगा। चलिए देखते हैं दूसरा ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन में दोस्तों मान लेते हैं इसकी जो बिंदु है यहाँ पास ले लेते हैं, ठीक है। यहाँ पास के ऊपर उत्तर दिशा में उसका मुंह है, ठीक है। तो वो क्या करता है दोस्तों, वो जाता है दाएं, तो मोड़ देते हैं दाएं। उसके बाद होता है बाएं, तो हम दे देते हैं उसको बाएं। बाएं के बाद क्या हो रहा है, फिर से दाएं जा रहा है, तो हम लोग दे देते हैं दाएं, ठीक है। उसके बाद चलिए इसको फिर से थोड़ा सा कन्फ्यूज़ हो गया, ये देखिए ये हो गया, स्टार्टिंग में वो कहाँ जा रहा है दोस्तों, दाएँ गया, ठीक है। उसके बाद कहाँ जा रहा है, बाएँ जा रहा है, मतलब ये बाएँ आ गया। उसके बाद फिर से कहाँ जा रहा है, ये दाएँ जा रहा है, मतलब यहाँ तक कंप्लीट हो गया। फिर बाएँ ले जाएंगे तो मतलब ये ऊपर जाएगा, ठीक है। उसके बाद फिर से बाएं बोल रहा है तो ये क्या हो जाएगा, बाएं हो जाएगा। और उसके बाद दोस्तों अगर फिर से हम लोग क्या करेंगे, दाएं फिर बायां बोल रहा है ना, तो फिर बायां करेंगे तो कहाँ जाएगा, वो नीचे आ जाएगा। तो मतलब देखिए यहाँ पास फिर से वो कौन सी दिशा में जा रहा है, दक्षिण दिशा में जा रहा है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी भी हमारा क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों तीसरा ऑप्शन। तीसरा ऑप्शन में स नंबर में क्या बोल रहा है, चलिए वो अगर हम कहाँ पास है, सत्येंद्र यहाँ पास खड़ा है, तो सबसे पहले वो कहाँ जाता है, दाएँ ओर, तो दाएँ ओर ले जाते हैं। उसके बाद फिर से दाएँ ओर जाता है तो ये दाएँ ओर उसको ले गए। उसके बाद कहाँ जाता है, बाएँ ओर जाता है, तो ये बाएँ ओर हो गया, सॉरी ठीक है, ये कहाँ हो गया, ये उसका बायां ओर हो गया। उसके बाद फिर से बायां ओर जाता है तो ये उसका बायां ओर हो गया। उसके बाद फिर से दायां ओर जा रहा है तो ये हो गया उसका दोस्तों बायां ओर, ठीक है, ये हो जाएगा इसका बायां ओर। उसके बाद कहाँ जाता है वो दायां ओर, तो दायां ओर ये, ये हो जाएगा, मतलब क्या हो रहा है, ये ऊपर दिशा में ही और जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी के अकॉर्डिंग दोस्तों ये देखिए इसने इस, इसका जो स्टार्टिंग जो मुंह था ऊपर उत्तर की ओर था, अब लास्ट में भी उत्तर की ओर हो गया। तो दोस्तों इस तरीके से जो है ऑप्शन नंबर सी जो है हमारा सही हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर ड को चेक करने की हमको ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों इसमें दायां बायां दायां बायां बोले तो इसमें आपको कन्फ्यूज़ नहीं होना है, थोड़ा सा दिमाग लगाना है, धैर्य रखते हुए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लग रहा हो जरूर लाइक कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक से ही हमें मोटिवेशन मिलता है ना अच्छे अच्छे क्वेश्चन आपके लिए प्रिपरेशन कराने का, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन में है दोस्तों, एक व्यक्ति जो है उत्तर की ओर मुंह किए हुए खड़ा है, वह अपने स्थान से 225 डिग्री बाईं ओर घूमता है तथा पुनः 180 डिग्री दाएँ ओर घूमता है। अब वह उसकी मुँह कौन सी दिशा में होगी? तो दोस्तों इससे पहले दिशा से संबंधित और इसमें कोणों से संबंधित आपको जानकारी होनी चाहिए। 360 डिग्री मतलब क्या होता है दोस्तों, ये पूरा एक वृत्त, मतलब एक राउंड जब चक्कर ले कर, कर लेगा तो वो क्या हो जाएगा दोस्तों 360 डिग्री। तो इसमें क्या बोल रहा है, 225 डिग्री हमको घुमाना है। तो सबसे पहले हम लोग क्या कर देते हैं, दिशा संबंधित ये आरेख बना देते हैं और बीच में जो है दोस्तों व्यक्ति को रख लेते हैं, ठीक है। अब इसमें बोल रहा है कि दोस्तों उत्तर की ओर क्या है, इसका मुंह करके खड़ा है, मतलब कहाँ किया है उसका मुंह किधर है, ऊपर की ओर है। अब वह अपने स्थान से जो है दोस्तों वो कितना घूमता है, 225, मतलब क्या हो रहा है यहाँ पास अभी है, जब इधर घूम जाएगा तो कितना हो जाएगा, 90 हो जाएगा, नीचे आएगा दक्षिण की ओर तो वो क्या हो जाएगा, नौ दूनी अठारह, एक सौ अस्सी हो जाएगा, नौ अठारह नौ तिया। अब यहाँ पास आता है तो दोस्तों 270 डिग्री घूम जाएगा, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक की जो कोण रहेगा वो 270 डिग्री, और दोस्तों आपका 180 और 270 के बीच क्या आता है, 125 आता है, मतलब इसकी दिशा कौन सी होगी, ये वाला दिशा, ठीक है। इसका मुंह किधर होगा दोस्तों, इधर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पास क्या हो जाएगा, पूर्व पूर्व दक्षिण में क्या हो उसकी दिशा रहेगा। अब इसके बाद ये बोल रहा है प्रश्न में आगे कि पुनः 180 डिग्री घूम जाता है। 180 डिग्री मतलब क्या हो जाएगा, जिस जस्ट इसका अपोजिट, ठीक है, वो भी दाएं ओर से घूमता है, ठीक है। तो दाएं ओर से घूमे या फिर बाएं ओर से घूमे, 180 अंश से घूमेगा मतलब उसी दिशा में ही आएगा, ठीक है। तो यहाँ पास आ जाएगा। देखिए अब इसका अपोजिट डायरेक्शन में आ गया 180 में, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, अब कौन सी दिशा में आ गया, ये हमारे लिए उत्तर हो जाएगा और ये हमारे लिए हो जाएगा पश्चिम। तो उत्तर और पश्चिम जो है दोस्तों उसके बीचों बीच से जा रहा है, तो उत्तर पश्चिम क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर स में देखने को मिल रहा है उत्तर पश्चिम, तो इसका क्या हो जाएगा, स ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। तो मैं उम्मीद करता हूँ इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाओगे, ठीक है। चलिए देखते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लग रहा हो जरूर लाइक कर दीजिए, और इसी तरीके का प्रश्न दोस्तों को एग्जाम जो है पूछे जाते हैं, ठीक है। तो धैर्यपूर्वक बनाइएगा तो आपका आंसर जो है सही आएगा। इसका जो है टेलीग्राम ग्रुप से मेरा जो है मेरे Pdf को आसानी से डाउनलोड कर सकते हो, या फिर W W dot Abhyas G K dot com visit करके भी आप जो है आसानी से डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। प्रश्न दिया हुआ है, मैं पाँच किलोमीटर पूर्व दिशा की ओर चलने के पश्चात दाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर गया, फिर बाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर चलने के पश्चात पुनः बाईं ओर मुड़ा और तीन किलोमीटर गया। मैं अपने शुरू स्थान से कितने दूरी पर खड़ा हूँ? तो ये सिंपल सा प्रश्न है। तो चलिए देखते हैं दोस्तों, सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, ये मैं मतलब खुद की बात किया जा रहा है, तो यहाँ पास चलिए मैं यहाँ पास खड़ा हूँ, तो यहाँ पास से देखिए पाँच किलोमीटर पूर्व की ओर गया। तो दोस्तों पाँच किलोमीटर कहाँ जाता हूँ मैं, पूर्व की ओर गया, ये पाँच किलोमीटर हो गया। उसके पश्चात जो है दाईं ओर मुड़कर तीन किलोमीटर गया, तो मतलब मैं नीचे आ रहा हूँ, देखिए कितना किलोमीटर दोस्तों, तीन किलोमीटर आया, ठीक है। उसके बाद क्या हो रहा है, फिर क्या हुआ, दाईं बाईं ओर मुड़ा, किधर मुड़ा दोस्तों, बाईं ओर मतलब क्या हो जाएगा, इधर। कितना किलोमीटर चला, तीन किलोमीटर चला। उसके बाद चलने के पश्चात अंत में पुनः बाईं ओर मुड़ा, फिर से फिर से बाईं ओर मुड़ा, कितना ऊपर की तरफ, मतलब कहाँ कितना किलोमीटर, तीन किलोमीटर, तो क्या हो जाएगा, तीन किलोमीटर। अब ये पूछ रहा है कि मैं अपने शुरू स्थान से कितनी दूरी पर खड़ा हूँ। तो दोस्तों मेरा पहला स्थान ये था और अंतिम स्थान कहाँ पास है, ये है। चूँकि यहाँ पास क्या हो रहा है, एक वर्ग बन रहा है दोस्तों, जहाँ पास ये तीन है, ये तीन है, ये तीन है, तो आमने वाले सामने सामने की भुजा क्या होती है, हमेशा बराबर होती है, तो ये भी क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा। अब दोस्तों प्रारंभिक स्थिति एवं अंतिम स्थिति के बीच का जो दूरी है उसको निकालना है। तो दोस्तों यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना है, पाँच किलोमीटर है, और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना है, तीन किलोमीटर है। तो पाँच तीन कितना हो जाएगा, जोड़ देंगे तो आठ किलोमीटर क्या हो जाएगा, प्रारंभिक स्थान से अंतिम स्थान तक की दूरी हो जाएगा। तो आठ किलोमीटर हमको कौन सा ऑप्शन में देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी में देखने को मिल रहा है दोस्तों। तो आठ किलोमीटर हमारा क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से ज़रूर सॉल्व कर पाओगे बिना किसी प्रॉब्लम के, ठीक है। और दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए, आप इसको ज़रूर बनाइए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। चलिए क्वेश्चन पढ़ के मैं आपको समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए गोपाल अपने विद्यालय से दो किलोमीटर सीधा चलता है, ठीक है। बाद में वह दाईं ओर मुड़ता है और एक किलोमीटर पैदल चलता है। पुनः वह अपने घर पहुँचने के लिए दाईं ओर मुड़कर एक किलोमीटर चलता है। यदि उसका घर विद्यालय से दक्षिण पूर्व दिशा में है, में स्थित है, तब गोपाल ने विद्यालय में विद्यालय से किस दिशा में चलना प्रारंभ किया। तो सिंपल सा प्रश्न है दोस्तों, सबसे पहले क्या करोगे आप जो है एक दिशा मान लेना, ठीक है। वहाँ से क्या करोगे आप जो है दो किलोमीटर सीधा चलाना उसको, फिर बाद में क्या करना उसको दाईं ओर मुड़ाना और एक किलोमीटर पैदल चला देना। उसके बाद क्या हो जाएगा, पुनः उसमें घर पहुँचने के लिए क्या करेगा उसको फिर से उसको क्या करना, दाईं ओर मुड़ा देना और एक किलोमीटर चलाना, ठीक है। और यदि उसका विद्यालय से देखिए क्या बोल रहा है कि यदि उसका जो विद्यालय से घर जो है दक्षिण पूर्व दिशा में, मतलब दोस्तों ऐसा इस सिचुएशन रख देना कि यहाँ पास क्या हो जाएगा, दक्षिण पूर्व दिशा में आना चाहिए। अब उस अकॉर्डिंग जो है आपने दिशा कर देना, ठीक है, उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम नाम कर देना, तब आप क्या कर पाओगे, विद्यालय से दिशा जो है किस दिशा में प्रारंभ होगा आपको आसानी से पता चल जाएगा। तो दोस्तों इसका आंसर जो है आप मुझे कमेंट करके बताइएगा ये क्वेश्चन आपके लिए, क्योंकि जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आपका जो है सॉल्व करने के लिए जो है दोस्तों क्षमता बढ़ेगी, क्योंकि कंपटीशन एग्जाम में दोस्तों जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करे रहोगे उतना जल्दी बनेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ। तो मुझे दीजिए इजाज़त, take care, all the best, जय हिंद।